मौजूद और पूरा Maharashtra उन्होंने एक तरीके से छान मारा।
वाचा नाम में गड़बड़ी नहीं है गड़बड़ी
राजीव, दोनों ही पक्ष आपसे सुन, आपने सुन लिए, ये चलता रहेगा, अभी इस पर खूब विश्लेषण भी होगा। आप तो फील्ड पर रहे और ये बताइए, ये जो maha vikas aghadi को कुल मिलाकर के जितनी सीटें नहीं आई, अकेले शिंदे गुट को आ जाती है, ये वाकई आपको लगता है न भूतो न भविष्य भविष्यति जैसा कहा वो वैसा ही है?
हेलो। जी भैया।
वाकई वैसा हुआ है, जनता ने वैसा मैंडेट दिया है या फिर जो अनिल यादव कह रहे हैं?
एक मिनट मैं तो डिबेट बस दस मिनट खाली हो रहा हूँ मैं कर रहा हूँ। फ़ोन ही कर रहा हूँ।
देखिए, ये चमत्कार है और ये चमत्कार से कम कुछ भी नहीं है। Maharashtra का जो चुनावी नतीजा है और अब नतीजे एक बार आ गए हैं। ये जो नतीजे आए हैं इसकी कल्पना भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को रही होगी कि नहीं, अजीत पवार को रही होगी कि नहीं, Eknath Shinde को रही होगी कि नहीं, ये तो मैं नहीं जानता। लेकिन जो नतीजे आए हैं वो निश्चित तौर पर ये बयां करते हैं कि पता नहीं कैसे कुछ सीटें, 50-60 सीटें NDA नहीं जीत पाई, वो ऐसा कैसे हुआ। ज्यादातर सीटें आप देख ही रही हैं कि NDA जीती, वो भी तब जब कि चुनाव प्रचार में हम लोग पीछे एक महीने Maharashtra में थे, वो भी, वो भी तब जब अजीत पवार खुद बारामती में कह रहे थे और मैं वहां मौजूद था कि मैं Maharashtra की किसी और सीट से लड़ा होता तो मेरी जीत पक्की थी बारामती वालों। तो वो भी तब जब अजीत पवार ये कह रहे थे कि योगी जो है बाहर के आदमी है, उनको Maharashtra का कुछ पता नहीं है, बटेंगे तो कटेंगे, Maharashtra की राजनीति में नहीं चल सकता। वो भी तब जब अजीत पवार ये कह रहे थे कि मेरे को वोट दोगे तो वो भाजपा का वोट नहीं है, आप अजीत पवार को वोट दोगे। तो इस तरह की परिस्थितियां जो जमीन पर दिखाई दे रही थी, चुनाव प्रचार के दौरान जो दिखाई दे रही थी, आ, निश्चित तौर पर उसके हिसाब से ऐसा रिजल्ट, और बहुत सारे कारण, कोई एक कारण नहीं है, आ, जो भी जीत है और इतनी बड़ी जीत भारतीय लोकतंत्र में, Maharashtra में किसी भी चुनावी गठबंधन को या किसी पार्टी को इससे पहले कम मिली है, इसका थोड़ा अध्ययन करना पड़ेगा, क्योंकि 25-30 साल जब से हम लोग देख रहे हैं तब तक तो इस तरह की प्रचंड जीत किसी को विधानसभा चुनाव में नहीं मिली।
ठीक है,
अब मोटे तौर पर आप ये देखते हैं कि 288 सीटें हैं, 48 लोकसभा की
आशा जी।
ये प्रियंका गांधी नजर आ रही हैं थोड़ा सा।
सीटें हैं।